गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हम आपके लिए एक बेहतरीन एमसीक्यू लेकर आए हैं class 10 की। Most important question, expected question है जो आपके नवंबर में आने वाले हैं। ये चैप्टर 1 और 3 से मैथमेटिक्स के हैं। 1 और चैप्टर 1, 2 एंड 3 रियल नंबर, पॉलिनोमियल और linear equation in two variable, ये तीन चैप्टर से काफ़ी बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन हम लेकर आए हैं। I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। ये बना लीजिएगा, गजब का नॉलेज आपके पास हो जाएगा। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें और इसका जो है लिंक दूसरे बच्चों के पास भेज दें। चलते स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, ये प्रत्येक क्वेश्चन का 4 ऑप्शन मिलेगा जिनमें से एक ऑप्शन सही होगा। देखते हैं कौन से ऑप्शन सही होगा। आप हमारे साथ कॉपी पेन ले लीजिए और हमारे साथ बनाइए, देखिए कितना सही होता है आपका, और कमेंट जरूर कीजिएगा। क्वेश्चन है कि the decimal expansion of 22/7, 22 बटा जो है वो 7 क्या है, वो टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग है, या none of these none of above है। तो बताइए टर्मिनेटिंग किसको कहते हैं। पहले ये समझ लीजिए टर्मिनेटिंग किसको कहते हैं। अगर हम नीचे वाला से डिवाइड करते हैं, अगर पूरी तरह से कट जाता है तो उसे हम टर्मिनेटिंग कहते हैं। तो चूंकि ये कटने वाला है नहीं तो ये टर्मिनेटिंग नहीं होगा, ये नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग हो गया। मतलब इसको जब हम डिवाइड करेंगे तो वो क्या करेगा, वो कुछ अंक के बाद फिर से वो रिपीट करना शुरू कर देगा। ठीक है, तो ये हो गया नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होता है, जो कि ऑप्शन नंबर पहला का बी है। 22/7 क्या है, एक रेशनल नंबर है, लेकिन पाई जो है वो इरेशनल नंबर है। होप ये पहला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं question number 2। For some integer n the odd integer is represented in the form of. अब ऑड इंटीजर किसके फॉर्म में होता है, सबसे सटीक जवाब देना है। तो एन होता है, एन प्लस वन होता है, टू एन प्लस वन होता है और टू एन होता है। ठीक है, तो ये ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। एन का वैल्यू आप कुछ भी लेकर देख लीजिए ना, एन का वैल्यू वन लेंगे तो हमेशा ऑड लेते हैं तो ही, तो दो एक दो यहाँ अगर मानते हैं वन डालते हैं तो टू और प्लस वन कितना आ जाएगा, थ्री। अगर थ्री देते हैं तो सिक्स प्लस वन हमेशा ये सेवन आएगा, तो यानी कि ऑड नंबर ही आएगा। यानी ऑप्शन नंबर जो है, ऑप्शन नंबर क्या आ गया, ऑप्शन नंबर आ गया सी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड का, बोल रहा है which of the following is not irrational. Irrational कौन सा है? तो थ्री प्लस, देखिए थ्री प्लस रूट सेवन ये भी इरेशनल है, थ्री माइनस रूट सेवन ये भी इरेशनल है, लेकिन थ्री प्लस रूट सेवन और थ्री माइनस रूट सेवन जो है ये इरेशनल नहीं है। यानी ऑप्शन नंबर हमको पकड़ा गया सर, ऑप्शन नंबर सी को लॉक कर दिया जाए। ठीक है ना, चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, the largest number that divides 70 and 125 which leaves the remainder 5 and 8। अब इनमें से कौन सा नंबर है? अब देखिए ट्रिक से हम लोग बनाते हैं, अब ऑप्शन से बनाते, इन्हीं ऑप्शन का इस्तेमाल करके हम लोग बनाते हैं। बोल रहा है कि अगर डिवाइड किया जाए तो पाँच रिमाइंडर आएगा, अगर सत्तर में डिवाइड करेंगे तो पाँच रिमाइंडर आएगा, एक सौ पच्चीस में करेंगे तो आठ रिमाइंडर आएगा। तो पैंसठ से अगर हम करते हैं तो आ रहे हैं हमको पाँच तो आ रहे हैं, लेकिन, लेकिन पैंसठ से जब इसे करेंगे तो हमको आठ नहीं आ रहा है। ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा क्योंकि पैंसठ दूना एक सौ तीस हो जाएगा। ठीक है, जो कि माइनस काफ़ी ज़्यादा आ जाएगा, साठ आ जाएगा। पंद्रह से करते हैं, पंद्रह चौका साठ, दस रिमाइंडर आया तो ये नहीं होगा। तेरह पच्चीस पैंसठ आ रहा है और तेरह से जवाब दीजिएगा तो इसमें भी आपको आठ आ जाएगा। ठीक है, तो आपको बता दे कि तेरह नमा, ठीक है, तेरह नमा होता है एक सौ सत्रह, तो सत्रह अपान तीन आठ हो गया, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी में जो है करेक्ट आंसर है। ठीक है, या दूसरा तरीका है कि आप सत्तर में से जो है पाँच घटा लीजिए, एक सौ पच्चीस में से जो है आठ घटा लीजिए और दोनों का एच सी एफ निकाल लीजिए, आपका तेरह आंसर आ जाएगा।
Question number five, the sum और different of two irrational number is always, यानी कि इरेशनल नंबर का सम और डिफरेंस क्या होता है। देखिए सम और डिफरेंस वो कभी रेशनल भी आ सकता है, कभी इरेशनल भी आता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी के साथ हम जाना पसंद करेंगे। चलिए ऑप्शन ये नंबर जो मान लेते थ्री है और प्लस जो है वो रूट टू है, ये क्या है, इरेशनल है, लेकिन वही रहेगा थ्री प्लस रूट थ्री, और अगर इसके साथ हम, अम, थ्री माइनस रूट थ्री को हम अगर प्लस कर लेते हैं तो ये कट जाएगा, तो ये हो जाएगा रेशनल आ जाएगा। ठीक है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही होगा। चलिए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइव के बाद सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है if H C F of sixty five and one hundred seventeen is expressibles in the form of sixty five m minus one hundred seventeen, then the value of m is. देखिए सबसे पहले हम इसको निकालने के लिए दो तरीका है, एक तो हम ऑप्शन से जाएंगे तो सर सीधे ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सर दो ऑप्शन को लॉक कर दिया जाए। कैसे, तो देख लीजिए सत्रह पैंसठ और एक सौ सत्रह का एच सी एफ जो हो जाएगा आपको कितना हो जाएगा, तेरह आ जाएगा, तेरह एच सी एफ आ जाएगा। ठीक है, तेरह एच सी एफ आ जाएगा। तो देखते हैं किसका वैल्यू इसमें एम का वैल्यू किसका वैल्यू डाल देंगे कि तेरह के बराबर आ जाएगा। तो एम का वैल्यू आप जब दो ही दो डालेंगे तो इसको घटाने के बाद कितना आ जाएगा, तेरह आ जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा, एम के जगह पर तेरह डालकर। सेवन नंबर क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है। N square minus one is divisible by eight if n is, n square minus one जो है वो डिविजिबल है एट से। ठीक है, तो एन क्या होगा, इंटीजर होगा, कुछ कहा नहीं जा सकता है, नेचुरल नंबर है, कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन ऑड नंबर है या इवन नंबर है, ये ऑप्शन नंबर बी जो है, सी जो है को लॉक कर दिया जाए। अगर हम ऑड लेते हैं नंबर तो क्या होगा, एट से डिविजिबल हो जाएगा। बाकी बात से तो हो भी सकता है बट न भी हो सकता है, लेकिन ऑड लेंगे। अगर हम एन का वैल्यू मान लेते हैं थ्री लेते हैं तो थ्री के स्क्वायर माइनस वन मतलब आ गया क्या, नाइन माइनस वन यानी आ गया एट, आठ से कट जाता है ना। ठीक है, कुछ भी ले लीजिए, पाँच ले लीजिए, पचा पच्चीस में से एक गया तो चौबीस आठ के टेबल में आता है, यानी ऑप्शन नंबर जो है सी बिल्कुल सही जवाब है। सेवन के बाद हम लोग आते हैं question number eight. Question number eight you कुछ कह रहे हैं, यू तो हम कुछ हम कहेंगे, यू तो कुछ आप कहोगे। The value of remainder R when a positive integer a divided by three R. अगर बोल रहे हैं किसी भी नंबर जो है, ठीक है, ए है कोई नंबर है, ए कोई नंबर है, इसको जब आप तीन से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा? तो बताए थे कि रिमाइंडर वन आ सकता है, टू आ सकता है और जीरो आ सकता है, लेकिन तीन नहीं आएगा। ठीक है, तीन लगेगा तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा zero one two, zero one two जो है इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, आपको मज़ा आ रहा है तो ज़रूर लाइक कीजिए। Question number nine, question number nine है the product of three consecutive positive integer is divisible by. अब लगातार तीन गो पॉजिटिव इंटीजर का जो प्रोडक्ट होगा वो क्या होता है? ऑलवेज बता रहे हैं one into two into three, एक नॉर्मल सा बता रहे हैं। ये किससे कटने वाला है? तो ये हो गया छः, तो हमेशा ये छः से कटता है। लगातार तीन गो अंक जो है वो छः से ही कटता है। लगातार थ्री कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर जो है वो सिक्स से डिविजिबल होता है। चलिए ठीक है, बाकी बात से भी हो सकता है बट नेसेसरी है कि फोर सिक्स से डिविजिबल होगा ही होगा। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर दस। दस के बाद हम लोग देखते हैं the LCM of two two number is twelve hundred. ठीक है, एलसीएम जो दे रखा है ट्वेल्व हंड्रेड है, ट्वेल्व हंड्रेड दिया हुआ है। तो which of the following can not be H C F, H C F कौन नहीं हो सकता है? तो बाई एच सी एफ का मतलब वो नंबर होता है जो एलसीएम को डिवाइड करेंगे, यानी कि अगर हम एलसीएम, एलसीएम से एलसीएम में जब एचसीएफ से डिवाइड करेंगे तो पूरी तरह से कट कर जाना चाहिए, कट हो जाना चाहिए। ठीक है, तब देखते हैं कौन कट नहीं कर रहा। भाई ऑप्शन नंबर बी को लॉक किया जाए। 500 के टेबल में जो है 1200 नहीं आता है, डेसिमल में जाएगा, पूरी तरह कटना चाहिए, डेसिमल में नहीं। ठीक है, तो उसको कहते हैं 600 के टेबल में आता है, 400 के टेबल में आता है, 200 के टेबल में आता है, लेकिन 500 के टेबल में 1200 नहीं आता है। तो ऑप्शन नंबर टेन का बी आ गया।
अब ये तो था रियल नंबर से क्वेश्चन था, जो भी हम इधर अभी बनाए हैं वो दस क्वेश्चन, दस क्वेश्चन क्या था, वो रियल नंबर से था। ये था रियल नंबर, रियल नंबर से था। रियल नंबर से आप क्वेश्चन जो है अभी बनाए हैं दस क्वेश्चन। दस में कितना आया है आप ज़रूर बताइएगा कि दस में जो है वो आपको दस आया कि नहीं आया, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं polynomial, polynomial class ten important MCQ. Polynomial के काफ़ी बेहतरीन लाए हैं, ये क्वेश्चन देखेंगे। The maximum number of zeros that a polynomial of degree four, अगर किसी पॉलिनोमियल का डिग्री फोर है, ठीक है, अगर डिग्री फोर है इसका मतलब एक्स के पावर फोर होगा प्लस थ्री एक्स स्क्वायर होगा, इस तरह से कुछ भी होगा, इसका कितना जीरोज होगा, तो जितना डिग्री होता है उतना ही जीरोज भी होता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। और बारह नंबर क्वेश्चन से तो आप लोग परिचित हैं ही, how many number of zeros in the given figure, इसमें कितना जीरोज है। ऑप्शन है आपके one two three four, one two three four. तो देखिए इसमें बतला चुके हैं कि जितना ये जो ग्राफ है, ये जो ग्राफ है, ठीक है, वो एक एक्सिस को जितना बार कट करता उतना जीरोज होता है। तो एक बार यहाँ कट किया, एक दो और ये हो गया तीन, तीन अंक पर कट किया है, तो ऑप्शन नंबर जो है जाएगा सी, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा सी ऑप्शन जो है इसका सही जवाब है। नंबर ऑफ जीरोज इस ग्राफ का कितना हो जाएगा, वो थ्री हो जाएगा। Question number fourteen, question number fourteen है द ग्राफ ऑफ पॉलिनोमियल, एक minute, the graph of polynomial a x square plus b x plus c is upward, upward है मतलब ऊपर की तरह होगा, तो ए क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, a greater than zero. Upward के लिए ए ग्रेटर देन होना पड़ेगा, ऊपर की तरह। ये देख लीजिए ग्राफ कुछ इस टाइप का होगा, पहले देख लीजिए ग्राफ कैसा होगा, ऐसा ग्राफ होगा, ऊपर की तरफ है जो ग्राफ है। तो इसमें क्या होता है, ए जो है वो ग्रेटर देन जीरो होता है, तब जाके इसका ग्राफ होता है। ठीक है, चलिए ठीक है, फोर्टीन और fifteen. The graph of polynomial a x square plus b x plus c, मतलब सेम है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का, डाउनवर्ड है। जब डाउनवर्ड हो गया इसका मतलब समझ लीजिए ये हो गया डाउनवर्ड, का मतलब नीचे की तरफ होगा, ऐसे की तरफ। तो इसका क्या होता है कि ए लेस देन जीरो, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, हम लोग डायरेक्ट ऑप्शन से आते हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है sixteen number question. Sixteen number question कह रहा है a polynomial of degree three, a polynomial of degree three, एक पॉलिनोमियल के पास डिग्री थ्री है तो उसको क्या कहते हैं? उसको क्यूबिक पॉलिनोमियल कहते हैं। जिसका डिग्री तीन होता है उसको क्यूबिक पॉलिनोमियल कहते हैं, जिसका डिग्री वन होता है उसको लीनियर, जिसका दो होता है उसको क्वाड्रेटिक, तीन होता है क्यूबिक और चार होता है तब बाई क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कहते हैं। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर सी सिक्सटीन का सी है। चलिए ठीक है, नेक्स्ट है सत्रह number, if alpha and beta are the zeros of polynomial x square minus sixteen then alpha into beta into alpha plus beta क्या हो जाएगा। देखिए अल्फा प्लस बीटा हम निकालते हैं, वो क्या होता है, माइनस बी बटा ए होता है, माइनस बी बटा ए होता है। तो इसमें बी तो है ही नहीं, यहाँ पर कंप्लीट जीरो दे देते हैं तो ये कंप्लीट आ जाएगा जीरो। चूँकि इसमें a x square plus b x होना चाहिए तो एक्स वाला तो है ही नहीं, तो इसमें जीरो आ गया, तो ये हो जाएगा कंप्लीट जीरो, ये और ये कंप्लीट जीरो हो गया, नहीं ऑप्शन नंबर ए को लॉक कर दिया जाए सर। सेवनटीन का ए ऑप्शन सही जवाब है। सिक्सटीन सेवनटीन के बाद हम लोग एटीन देखते हैं। एटीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि थोड़ा सा हम जूम कर देते हैं, चलिए अब तो दिख रहा होगा, बहुत बढ़िया। इफ अल्फा एंड वन बटा अल्फा, ये अल्फा है और ये वन बटा अल्फा है, ठीक है, are the zeros of polynomial a x square plus b x plus c, then c equal to क्या होगा। तो क्या करते हैं ना, ये निकाल लेते हैं, अल्फा इंटू बीटा, ठीक है, क्या होता है, सी बटा ए होता है, सी बटा ए होता है। ये अल्फा से अल्फा कट गया, यानी कि ये आ जाएगा सी बटा ए इक्वल टू वन आ गया। तो सी, सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, क्रॉस गुना कर लेते हैं तो ए आ जाएगा, C equal to A, C equal to A यानी ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा, 18 का बी। चलिए बहुत बढ़िया, 18 के बाद हम लोग 19 क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब हैं। Zeros of the polynomial x square minus eleven are क्या होगा, वो प्लस माइनस रूट इलेवन होगा, plus minus root plus three होगा, सी जीरो होगा, नन ऑफ these होगा। तो आप बता ही सकते हैं कि ऑप्शन नंबर ए सही होगा सर। कैसे होगा तो देख लीजिए, x square minus eleven equal to zero हो जाएगा, ठीक है, इसको उधर भेज देते हैं तो यानी एक्स स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा एलेवन और एक्स बराबर हो जाएगा, एक्स बराबर क्या हो जाएगा प्लस माइनस रूट इलेवन, चूँकि इधर स्क्वायर था तो उधर गया तो रूट है, तो ऑप्शन नंबर ए को लॉक कर दिया जाए सर। चलिए हम लोग 20 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहे हैं कि if alpha beta gamma are the zeros of cubic polynomial a x cube plus b x square plus c x plus d, then alpha plus beta plus gamma is equal to, तो सम ऑफ जीरोज जो होता है वो माइनस बी बटा ए होता है, माइनस बी बटा ए, ठीक है, क्योंकि अल्फा प्लस बीटा और प्लस गामा इक्वल टू होता है माइनस बी बटा ए होता है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए में है, बिल्कुल सही जवाब है। फार्मूला ही पूछता है, फार्मूला आपको डायरेक्ट देखने को मिलेगा एग्जाम में। नेक्स्ट है question number, question number 21, if alpha beta gamma are the zeros of cubic polynomial a x cube plus b x square plus c x plus d, then alpha into beta plus beta into gamma plus gamma into alpha is equal to क्या होता है। तो ये जो होता है वो अल्फा बीटा, ठीक है, plus beta gamma plus gamma alpha जो होता है वो माइनस सॉरी सी बटा ए होता है। क्या होता है, सी बटा ए। जैसे ये होता था ना वैसा ही इसमें भी होता है, ज़्यादा कुछ दिमाग लगाना नहीं। सी बटा ए यानी ऑप्शन नंबर जो है सी, इक्कीस का सी, इक्कीस का सी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, हम 22 को देखते हैं।
अब देखते हैं 22, क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है if the zeros of polynomial x cube minus three x square plus x minus one are S, S by T, S and S T, then value of S is. देखिए जीरोज यहाँ दे रखा है, जीरोज क्या दे रखा है, एस टी दिया हुआ है, एस दिया हुआ है और, अ, जो है वो क्या है, एस टी दिया हुआ है। तो हमको एस का वैल्यू निकालना है। तो एस कह रहे हैं, एस कैसे निकलेगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज निकाल लेते हैं तीनों का, alpha into beta into gamma, ठीक है। तो एस बाई टी हो जाएगा गुने alpha into beta into gamma, क्या हो जाएगा, माइनस डी बटा ए होता है, माइनस डी बटा ए, तो माइनस तो प्लस वन बटा वन हो जाएगा, ये टी से टी कैंसिल हो गया, तो एस क्यूब हो जाएगा, क्या आ जाएगा, S cube equal to one या एस इक्वल टू वन आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। 22 का हो जाएगा ए। दिक्कत है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। Alpha into beta into gamma निकाले हैं, alpha into beta into gamma जो होता है वो माइनस डी बटा ए होता है, इस फार्मूला का इस्तेमाल करके। 22 के बाद हम लोग देखते, देखते हैं 23 नंबर क्वेश्चन की तरफ, इसका पोस्टमार्टम करते हैं। If the sum of the zeros of polynomial two x cube minus three x square plus four x minus five is six है, then value of के क्या होगा। तो चूंकि इसका जीरोज है तो एक्स जहाँ जहाँ है, एक्स जहाँ जहाँ है वहाँ पर 6 डाल देते हैं, के का वैल्यू आ जाएगा, यानी हो गया टू इंटू सिक्स का cube minus three k into six का square plus four into six, ठीक है, अब माइनस फाइव करेंगे इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ से के का वैल्यू आपको निकल कर आ जाएगा, के का वैल्यू निकल कर आ जाएगा, कितना आ जाएगा के का वैल्यू, तो के का वैल्यू निकल कर आ जाएगा आपको कितना, 2 आ जाएगा। के का वैल्यू क्या आ जाएगा, 2, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। तो इसके बाद हम लोग आते हैं 24 नंबर क्वेश्चन में।
ठीक है, if the polynomial of degree 4 is divided by quadratic polynomial, अगर कोई पॉलिनोमियल है, ठीक है, कोई पॉलिनोमियल है जिसका डिग्री जो है वो क्या होगा, 4 है, उसको क्वाड्रेटिक से अगर डिवाइड करते हैं तो देखिए ये कट जाएगा कितना बार में, एक्स स्क्वायर बार में कटेगा। तो जो है डिग्री ऑफ रिमाइंडर क्या होगा, रिमाइंडर हमेशा जो है 2 से कम होगा, यानी होगा 0 होगा, 1 होगा, बस 0 और 1, तो लेस, लेस देन 1 होगा, लेस देन और इक्वल टू 1, यानी option number A less than और इक्वल टू 1 होगा। 1 भी हो सकता है लेकिन 1 से छोटा होगा। 24 का ए ऑप्शन सही है। 25 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि if A minus B, if A minus B, A and A plus B are the zeros of polynomial, F x दे रखा है two x cube minus six x square plus five x minus seven, the value of A क्या होगा, देख लीजिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, चूंकि ये माइनस प्लस है तो alpha plus beta plus gamma, ये गामा निकाल लेते हैं, तो क्या होता है, माइनस बी बटा ए होता है। ठीक है, तो अल्फा के जगह पर डालेंगे A minus B plus A और प्लस ए प्लस बी, ठीक है, और ये बी से बी कैंसिल हो जाएगा, तो ये होता है माइनस बी बटा ए, क्या होता है माइनस बी बटा ए हो गया, तो माइनस मतलब छः बटा हो जाएगा दो, ठीक है, यानी थ्री ए बराबर हो जाएगा थ्री ए इक्वल टू हो जाएगा थ्री और ए इक्वल टू हो जाएगा one, option number A. Next question है डिविडेंड इज इक्वल टू, क्या होता है dividend equal to divisor into quotient plus remainder, यानी ऑप्शन नंबर ए। ये तो बच्चों वाली बात है लेकिन ये पूछा जाता है, ठीक है, बहुत ज़रूरी भी है इन सब का ज्ञान होना। ऑप्शन नंबर ए को लॉक कर दिया, dividend equal to divisor into quotient plus remainder होता है, ठीक है। अब बताओ 27 बोल रहा है a quadratic polynomial whose sum of zeros is 2 and product is 1 given by, sum दे रखा है, प्रोडक्ट दिया हुआ है, तो आराम से आप निकाल सकते हैं। तो क्या आ जाएगा, इसका फॉर्मूला ही होता है, क्या होता है x square minus alpha plus beta ओ एक्स और प्लस अल्फा इंटू बीटा, तो ये दे रखा है दो और ये दिया हुआ वन, ठीक है, ये दिया हुआ वन, यानी x square minus two x plus one, option number A, option number A क्या है को लॉक कर दिया जाए सर, ऑप्शन नंबर ए सही जवाब है। ठीक है, तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अट्ठाईस number question, if one of the zeros of quadratic polynomial a x square plus b x plus c is zero then other other zeros क्या होगा? अदर जीरोज जो हो जाएगा अल्फा प्लस बीटा जो है वो माइनस बी बटा ए होता है, और ये को हम ज़ीरो कर देते हैं, अगर ये ज़ीरो कर दिए तो ये ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो alpha equal to minus B बटा ए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए को लॉक कर दिया जाए सर। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन। अट्ठाईस के बाद हम लोग उनतीस देखते हैं। The sum and product of zeros, इसका क्या होगा? सम बोले तो माइनस बी बटा ए, माइनस बी तो है नहीं तो जीरो को लॉक कर दिया जाए सर, और सी बटा ए होता है तो माइनस फाइव बटा सिक्स, सी यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, उनतीस का ऑप्शन नंबर डी लॉक कर दिया जाए सर। चलिए बहुत बढ़िया, तो, तो देखेंगे और जवाब दे देंगे। What should be subtracted from इतना टू गेट वन, बोल रहे हैं इसमें से कितना घटा देंगे कि वन हो जाएगा। भाई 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 रुको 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 रुको, इसमें से देखो किसको घटा देते हैं, तो इसको घटा दीजिए भाई, इसको घटा दीजिए, ऑप्शन नंबर ए को घटा दीजिए, घटा दीजिए घटा दीजिए। ये देखिए इसको घटा दीजिए, x cube minus two x square plus four x, इसको घटा दीजिए ना, घटाओ घटाओ घटाओ, ये कट गया ये कट गया ये कट गया ये कट गया, तो वन के बराबर हो गया। चलिए तो ये था, ये था, ये था आपका पॉलिनोमियल से क्वेश्चन तीस तक। और अगला जो पंद्रह मिनट का टाइम आपको लगने वाला है वो अगले एक्सरसाइज, अगला एक्सरसाइज का नाम है pair of linear equation in two variable, chapter three MCQ. ये काफ़ी मतलब बेहतरीन आपको लिए हम लेकर आए हैं। ये करके दिखाओ फिर ये करके दिखाओ, ये करके दिखाओ फिर ये करके दिखाओ।
देखते हैं कि इसमें कितना है दम, कौन बनाता है, कितना बनाता है और कैसे बनाता है, ये बहुत ही मायने रखता है। तो चलते स्टार्ट करें, ये करके दिखाओ फिर ये करके दिखाओ। चलिए स्टार्ट करते हैं इसका first question. The pair of equation six x minus ten y equal to seven और minus six x plus ten y equal to nine, इसके पास जो है वो कितना सॉल्यूशन होगा, इसके पास कितना सॉल्यूशन होगा। तो सिक्स बाई माइनस सिक्स, उसके बाद माइनस टेन बटा टेन, ये बराबर होते जा रहा है, और सेवन बटा नाइन जो है ये बराबर नहीं है, लास्ट वाला बराबर नहीं होता है, तो उसके पास नो सॉल्यूशन होता है। Option number C no solution को लॉक कर दिया जाए सर। चलिए होप ये नेक्स्ट क्वेश्चन है two number, the graphically the pair of equation seven x minus y equal to five, twenty eight x minus four y equal to eleven represented represents two lines which are, क्या होगा। यहाँ वही बात करेंगे, सेवन बाई ट्वेंटी एट, ठीक है, और माइनस वन बटा फोर माइनस फोर, चलिए ठीक है, तो ये सात चौक अट्ठाईस तो कट जा रहा है, ये माइनस से माइनस भी कट जा रहे थे, मतलब बराबर होते जा रहा है। सी देख लेते हैं, पाँच बटा ग्यारह, पाँच बटा ग्यारह जो है ये बराबर नहीं है, तो यानी सी वाला जो है वो क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा। जब सी बराबर नहीं होता है, सी वन बटा सी टू बराबर नहीं होता तो पैरेलल होता है और नो सॉल्यूशन होता है। ठीक है, इसका जो ग्राफ हो जाएगा वो एक दूसरे के पैरेलल होगा। सेकेंड क्वेश्चन के बाद हम लोग थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। The graph of x equal to minus two is a line parallel to x equal to minus two का जो ग्राफ होगा हमेशा याद रखिएगा x का वैल्यू दिया हुआ है तो y axis के पैरेलल होता है। कैसे होता है तो देख लीजिए, x बराबर अगर मान लेते हैं माइनस टू यहाँ आया तो देखिएगा ये ग्राफ, उसका ग्राफ हो गया, ये ग्राफ है किसके पैरेलल है, इसके पैरेलल है ना, इसके पैरेलल है, तो हमेशा x दिया हुआ है y axis के parallel, option number B. Question number four, the pair of equation x equal to minus four and y equal to minus five graphically represented line which are. तो आराम से आप देख सकते हैं चूंकि x और y का वैल्यू दिया हुआ था किसका, माइनस माइनस फोर और माइनस फाइव, पहला वाला x का होता है दूसरा वाला y। देखिए किसमें, ऑप्शन नंबर बी में है, बी को लॉक कर दिया है सर, माइनस फोर और फाइव ऑप्शन नंबर सही है।
अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव का। If the equation x plus three y equal to ten, the value of y is four, then x equal to कितना हो जाएगा। Y का वैल्यू जो है फोर देना है, y का वैल्यू फोर देंगे तो x plus three into four equal to ten, कितना जाएगा ये बारह, उधर जाएगा तो हो जाएगा माइनस टू, ठीक है, यानी माइनस टू, यानी ऑप्शन नंबर ए को लॉक कर दिया जाए सर, पाँच का ए हो जाएगा सही। I hope समझ में आ गया होगा। अगला है next, one equation of pair of dependent linear equation two x plus five y equal to three, ऐसा ही दूसरा इक्वेशन कौन सा, डिपेंडेंट का मतलब सेम टू सेम, वैसा ही क्वेश्चन कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर को आप देख लीजिए, ऑप्शन नंबर डी में, सारा ऑप्शन देखने की भी जरूरत नहीं है। ऑप्शन नंबर डी में देखिए इसमें पाँच से गुना कर दिया गया है, पाँच से गुना कर दीजिए इसमें पाँच से, तो पाँच दूना दस हो जाएगा, प्लस पच्चीस वाई हो जाएगा, बराबर पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में, डी में लिखा हुआ, चलिए ठीक है। Seven number, the graph of y equal to four x is a, y equal to जो है फोर एक्स है, वो क्या होगा। तो हमेशा ये देखिएगा y है, अगर x भी ज़ीरो लेते हैं, x और y लेते हैं, हमेशा याद रखेंगे इसका जब हम ग्राफ डाटा तैयार करते हैं, ठीक है, तो x zero लेते हैं तो y भी ज़ीरो आता है, जो ही ज़ीरो ज़ीरो है इसका मतलब ओरिजिन से जाएगा, किससे जाएगा, ओरिजिन से जाएगा, passes through origin, option number D. Seven का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए बहुत बढ़िया, बढ़िया खेल रहे हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं। The value of k for which the system of equation x plus k plus one into y equal to five, k plus one into x plus nine y equal to eight k minus one has infinite solution. तो k का वैल्यू क्या होगा? इनफाइनाइट सॉल्यूशन है, इसका मतलब आप समझ रहे हैं कि लास्ट वाला ऑप्शन नहीं जो है इनफाइनाइट मतलब लास्ट वाला जो है वन बराबर होता है, सब के सब बराबर होता है, ठीक है। तो k का वैल्यू क्या होगा, ये तो आराम से निकाल सकते हैं। वन बटा क्या हो जाएगा, k plus one हो जाएगा, k plus one हो जाएगा, इक्वल टू हो जाएगा, जब इसको आप सोल्व करेंगे के प्लस वन और बाई कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। क्रॉस गुना करेंगे तो ये हो जाएगा के प्लस वन का होल स्क्वायर हो जाएगा बराबर आ जाएगा आपको नाइन, तो के बराबर प्लस माइनस थ्री आ जाएगा। के बराबर क्या हो जाएगा, अगर हम प्लस लेते हैं, अगर प्लस लेते हैं तो टू आ जाएगा, क्या आ जाएगा, चूँकि प्लस में ही है तो ये हो जाएगा थ्री और उधर जाएगा तो ये टू हो जाएगा। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर ए को लॉक कर दिया जाए सर, के का वैल्यू टू होगा। ऑप्शन से हम लोग देख लेते हैं, बोल रहे हैं sum of digit of the two number is nine है, दो अंक की संख्या को जोड़ने पर नौ आता है, सबको जोड़ देते हैं, सब आ रहा है नौ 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 नौ, मत सबका आ रहा है सम। ठीक है, अब उसके बाद सत्ताईस ऐड कर देते हैं तो नंबर डी रिवर्स हो जाता है। तो देखिए सत्ताईस में जोड़ेंगे तो चौवन हो जाएगा, एक दूसरे को उल्टा हुआ नहीं। बहत्तर में अगर हम सत्ताईस जोड़ देते हैं ये भी उल्टेगा नहीं। पैंतालीस में, पैंतालीस में हम अगर हम जोड़ते हैं तो उलट उलट जाएगा, नहीं उल्टेगा। छत्तीस में हम सत्ताईस जोड़ते हैं, अगर छत्तीस है इसमें हम सत्ताईस जोड़ते हैं कितना हो जाएगा, छः छः बारह एक तेरह हो जाएगा और तीन दो पाँच एक छः, ये देखिए उल्टा हो गया, इसका जस्ट उल्टा हो गया, तो छत्तीस इसका आंसर हो जाएगा। डायरेक्ट ऑप्शन से आइए, छत्तीस में अगर सत्ताईस जोड़ देते हैं तो तिरसठ हो जाता है। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन का, फादर का एज जो है वो पुत्र के एज का छः गुना है, तो देखते हैं छः गुना, और four year hence father will be the four times son. तो चार छक ऑप्शन से हम लोग आते हैं, चार छक चौबीस, पाँच छक तीस, चार छक छत्तीस, तीन, ये तो खैर तीन गलत है, ये तीन छक अठारह नहीं, ये जो ऑप्शन नंबर डी तो खैर होगा नहीं। रही बहुत बोल रहा है कि चार साल के बाद, चार साल के बाद उसका कितना हो जाएगा, चार साल के बाद देखिए चार साल के बाद बोल रहे हैं कि हम फोर टाइम्स हो जाएंगे, फाइव फोर ईयर हेंस यानी चार साल के बाद चार टाइम्स हो गया, तो चार कर देते ये हो जाएगा आठ, इधर हो जाएगा अट्ठाईस, नहीं हुआ। अब ये चार इसमें जोड़ देते तो नौ और इसमें चार दे देते तो चौंतीस, ये तो भी नहीं हुआ। चलिए ठीक नहीं हुआ। अगला देख लेते हैं कि ये छः में चार जोड़ देते तो ये हो जाएगा दस और उसमें जोड़ देते हैं तो चालीस, ये देख लीजिए इसका चार गुना हो गया, फोर टाइम्स हो गया ना, फोर टाइम्स, या ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा सी सही है, छः छत्तीस।
ट्रिक से हम लोग बनाते हैं, बोले थे कि काफ़ी बेहतरीन ट्रिक भी हम देने वाले हैं। If a pair of linear equation is consistent then the lines are, अगर पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन के बजाय कंसिस्टेंट है then lines are क्या हो जाएगा, पैरेलल होगा। देखिए कंसिस्टेंट है इसका मतलब इसके पास जो है वो इंटरसेक्टिंग होगा या कोइंसिडेंट होगा, दो ऑप्शन इसके लिए हो जाएगा। कंसिस्टेंट, इनकंसिस्टेंट का पैरेलल होता है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी सही जवाब है। अब देख लीजिए ये आ गया, if twenty nine x plus thirty seven y equal to एक सौ तीन और सैंतीस x plus twenty nine y equal to पंचानवे, तो एक्स और वाई के वैल्यू क्या होगा। देखिए इसका मैट्रिक बताने वाले हैं। अब क्या करेंगे, एक्स के वैल्यू वन लेते हैं, वाई के वैल्यू टू लेते हैं, देखते हैं कि ये आता है कि नहीं आता है। चेक करेंगे ऑप्शन से, तो ट्वेंटी नाइन गुने वन प्लस थर्टी सेवन गुने टू करते हैं, हमको आता है एक सौ तीन की नहीं, ये हो गया ट्वेंटी नाइन और plus thirty two, thirty seven two जा पैंतीस दूना सत्तर, चौहत्तर आ जाएगा, चौहत्तर आ गया, सॉरी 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 चौहत्तर, सात दूना चौदह, हम्म ठीक है, पैंतीस दूना सत्तर, सात दूना चौदह, चार और तीन दूना छः, एक सात। चलिए ठीक है, अब जोड़ दीजिए दोनों का, तो कितना हो गया, नौ चार तेरह, तेरह और सात दो नौ एक दस, देखिए आ गया। चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन नंबर ए को लॉक कर दिया। ऐसा ही आप इसमें भी चेक करेंगे तो इसमें पंचानवे आ जाएगा। ठीक है, इसको बनाइएगा तो कम से कम एक पन्ना जाएगा, वैसे नहीं, ऑप्शन से जाइए, समय बचेगा। Thirty number question, the perimeter rectangle is forty four centimetre, the length exceed the twice of breadth four centimetre, find the area of rectangle. आप क्या हो जाएगा, पेरीमीटर जो है वो, अ, रेक्टेंगल का जो है पेरीमीटर वो फोर्टी फोर है, लेंथ जो है ब्रेथ का, ब्रेथ से ट्वाइस से, अ, चार ज़्यादा है। ठीक है, तो बी को मान लेते हैं आप एक्स, ठीक है, तो एल का वैल्यू हो जाएगा टू एक्स प्लस फोर। अब इसको जोड़ दीजिए, यहाँ से आपका एल और बी निकल जाएगा, बराबर हम चौवालीस कर देंगे पेरीमीटर निकाल कर, तो आपका आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा 96। ठीक है, आप अगर दिक्कत है तो कमेंट जरूर कीजिएगा, हम सोल्व कर देंगे। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है कि a pair of linear equation is is not consistent if not consistent, यानी कि इनकंसिस्टेंट कौन किसका होगा, तो जिसका ग्राफ पैरेलल होता है। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन नंबर, जो कि लास्ट क्वेश्चन है। The pair of equation y equal to nine, y equal to minus seven, जब दोनों एक दूसरे का वैल्यू सेम सेम होता है, ठीक है, तो कोई सॉल्यूशन नहीं होता है। क्या होता है, कोई सॉल्यूशन नहीं होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा नो सॉल्यूशन। सॉल्यूशन सॉल्यूशन दो बार लिखा गया, सॉल्यूशन होता है, नो सॉल्यूशन। चलिए, तो ये वीडियो कैसा लगा है, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। Sanjay Kumar Suman यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का तहे दिल से स्वागत है और इसी तरह वीडियो पर बने रहें, शुरू से अंत तक देखें और अगर किसी प्रकार के कोई प्रॉब्लम होता है तो आप हमें कमेंट ज़रूर करेंगे। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के।